Dear Students, मैं दविंदर सिंग चैर, साइंस मास्टर, सरकारी हाई स्कूल, शेरगड़, आप सब दा स्वागित करदा हाँ. प्यारे बच्चेओ, आज असी जमात छेमी दा चैप्टर 6, Changes Around Us, साट्डे आले द्वाले दे परिवर्तन. इस पार्ट दे कुछ महत्त पूर्ण प्रशन उत्रानूं दोहरा माँगे, Important Question and Answers of Chapter 6, Changes Around Us, या साट्डे आले द्वाले दे परिवर्तन. प्यारे बच्चेओ, विबात द्वारा वकवक चैनल्स ते, तो हानू इस चैप्टर दे बारे डिटेल बिच पहला समझाया जा चुक्या होवेगा. आज जसी एस दे महत्त पूर्ण प्रशन उत्र दोहरा मांगे, विद्यार्थियों साड़े रुजवाना जीवन दे विच कई तरांदे परिवर्तन साड़ी डेली लाइफ दे विच होंदे हन, कई तरांदे चेंजेज होंदे हन, ए परिवर्तन मुक्त और ते दो तरांदे हन, एक है रिवर्सिबल ते दूसरे हन इर रिवर्सिबल, पंजाबी चैना नो कईए एक परिवर्तन हन पर्तमे अते एक परिवर्तन हन अपर्तमे, हुण पर्तमे परिवर्तना तो की पाव है, सपोज तुसी पाणी नू गरम कीता, उस तो पाफ बन गई, पाफ नूजे कर थंडा करांगे ता दुबारा पाणी बन जाएगा ए है पर्तमा परिवर्थन means पाणी ने अपनी शेप चेंज की थी पाफणया पाफ नो थंडा करके वापस असी पहले वड़ा पाणी ही प्राप्त कर लिया तो ए हन परतमें परिवर्तन या रिवर्सिबल परिवर्तन, दूसरे हन इ्रिवर्सिबल या अपरतमें परिवर्तन, ओ की हन? उने दा एक सिंपल जाओ दा अरण तो नुदिन्ना है जे कर तुसी किसे कागज दे टुकडे नू लोओ उसनू आगे लगा दो वो जल जाएगा जलन तो बाद राख मिलेगी राख थो असी वापस पहले वड़ा कागज प्राप्त नहीं कार सागते ता एह हुंदे हन पर्त में अते अपर्त में परिवर्तन reversible and irreversible changes हुण साथी पाट पुस्तक दे वेच पहला प्रशन जिमें कि तुसी स्क्रीन ते देख रहे हो आपा कुछ उदारन लेने हन लेफ्ट हैंड साइड खबे हाथ थोड़े change लिखया है वो परिवर्तन दे टाइप हान जिमें कि sawing of wood मतलब लकड़नों कटना दूसरा है melting of ice cream पाव आइस्क्रीम दा पिगलना तीसरा है dissolving sugar in water मतलब खांडनों पाणी विच कोलना चौथा है cooking of food पाव पोजन पकाउना पंजमा है ripening of mango पाव आंब दा पकना ती छेमा है souring of milk पाव दो ददा फटना सजे हाथ जे कर देखोंगे ताँ उपर लिखे can be reversed yes और no मतलब इना छे परिवर्तना दे विच्चों केड़े reversible हन ती केड़े irreversible हन ओ आज तो आनू मैं दसांगा ताँ पहला example है sawing of wood ए पर्तमा परिवर्तन है या अपर्तमा reversible है या irreversible इसनू अपन डिसकस कर दे हाँ प्यारे विद्यार्थियो जिमें कि तुसी slide दे विच देख रहे होंगे एक animation रही तो हानों दिखाया गया है एक बच्चा कोहाडी दे नाल लकड दे एक कुंदे नू काट रहा है एक की कर रहा है cutting of wood लकड नू काट रहा है प्यारे विद्यार्थियो जिकर इस लकड दे कुंदे नू वचालेओं काट देता जावेगा ता दो टुकडे हो जानगे नाल ही कुछ छोटे टुकडे विथो नू उड़ते दिखाई दे रहे होंगे जदों असी लकड नू काट देनने हां कोहाडी नाल या आरी नाल ता उस दे अलागलाग टुकडे हो जानदे हां वापस असी पहले वरगा कुंदा इस तो प्राप्त नहीं कार सागदे ता लकड नू कटना एक irreversible अपर्तमा परिवर्तन है और एसे लड़ी दे वेच दूसरा उदारण जडासी लेया ओ है melting of ice cream या ice cream दा पिगलना प्यारे विद्यार्थियो जिमे की तुसे स्क्रीन दे उत्ते देख रहे हों खबे हाथ एक ice cream है जो गर्मी दे कारण पिगल गई और ice cream जेकर पिगल गई उस पिगली होई ice cream नूँ अगर असी फ्रेज दे वेच या किसे ठंडी surface दे उपर रखांगे जिमे कि तुसे सजे हाथ दूसरे वीडियो दे वेच देख रहे हों पिगली होई ice cream नूँ जेकर ठंडी सता ते या freezer दे वेच या fridge दे वेच रख्या जावेगा तो उद दोबारा जाम जानती है मतलब पिगली होई ice cream नूँ दोबारा ठंडा करके फिड़ ice cream प्राप्त कीती जा सागती है इस तो पाव की होया ice cream पहला पिगल गई गर्मी करण उस पिगली होई ice cream नूँ असी freezer दे वेच रख्या या ठंडी सता ते रख्या वो दोबारा ice cream दे वेच जाम गई तब पिगली होई ice cream तो दोबारा उस नूँ जमा के असी दोबारा ice cream प्राप्त कर ली इस दा मतलब एप परत्मा परिवर्तन है reversible process है क्यों है क्योंकि जड़ी ice cream साथी बिगल गई सी उस तो मुड उस से रूप दे वेच जोस नूँ सी ठंडा करके दोबारा प्राप्त कर लिया तब एस सी साथा दूसरा उधारण melting of ice cream जो कि एक reversible change है होन प्यारे विद्यार्थियों तीसरा example है sugar in water पाव पाणी दे विच खांड नूँ कोलना एक के हो जेहा परिवर्तन है खबे हाथ तुसी एक वीडियो देख रहे होंगे जिस दे विच चमच नाल पाणी दे विच खांड मिलाई गई उस नूँ हिला के मिला दता गया और खांड पाणी दे विच खोल गई है जेकर असी वापस खांड प्राप्त करना चानने हाँ इसे पाणी दे विच खांड नूँ जेकर वापस प्राप्त करना चानने हाँ ता असी की करांगे सजे हाथ दूसरा वीडियो है जिस देविच तुसी देखोंगे जेकर पाणी देविच कुली होई खांड नूँ असी किसे पैन विच पाके दोबारा गरम कर दे हां ता सानु पता है पाणी पाणी के उड़ जाएगा ते पिछे कीरा जाएगी खांड ता इस तो की पाव है खांड नूँ जेकर सी पाणी देविच कूल देवागे ता उस पाण कुली होई खांड नूँ वापस पाणी नूँ गरम करके प्राप्त कीता जा सकता है तो ज़दों किसे चेंज दे विच वापस ओही चीज प्राप्त कीती जा सके हो हुं दे हन पर्तमे परिवर्थन या रिवर्सिबल प्रोसेस ता पाणी दे विच खुली होई खांड एक पर्तमा परिवर्थन है असी उस खुली होई खांड नू गरम करके दुबारा प्राप्त कर सब्दे हुँ इसे लड़ी दे विच तीसरा एक्जांपल नों अपना आजंदा है कुकिंग फूड या पोजंदा पकावना खबे हाथ उसी वीडियो चे देख रहे होंगे सबजिया नों चाकुनल कट्टया जा रहा है ते सज्जे हाथ गैस दे उपर रखके इना सबजिया नों अपना वकवक मसाले मिला के तियार कर लेने हैं साड़ा पोजन तियार कर लेने हैं प्यारे विद्यार्थियो जोदो सबजिया नों असी कटता उस तो असी पोजन बना लेया वापस उस पक्के होए पोजन तो दूबारा सबजिया प्राप्त नहीं कीतियां जा सकतीयां इस तो पाव की है जदो तुसी एक बार सबजिया नू कट लेया उनना दे विच मसाले मिलाते उनना नू पका लेया पकाउन तो बाद वापस सबजिया नू उसे रूप विच प्राप्त नहीं कीता जा सका इसलिए पोजन नू पकाउना एक इर्रिवर्सिबल या अपर्तमा परिवर्तन है नेक्स्ट एक्जांपल आपना आजन्दा है राइपनिंग ओफ मैंगो या अंबा दा पक्णा सानू पता है प्यारे विद्यार्थियो वी आंब दे द्रख्ता ते लगदे हन छोटे फुल्ला तो फेर आंब दा निर्मान शुरू होंदा है पहला आंब कच् हरे तो होली होली अपना रांग बदल दे हन पीले हुन दे हन या संत्री हुन दे हन जदो पीले ते संत्री होगे इस तो पाव है कि आंब साट मा पक गया जि में की तुसी वीडियो देख रहे होंगे दरख्त दे उपड़ हरे रांग दे छोटे आंब फेरो नासाइज आपस कर्चे आंब प्राप्त नहीं कीते जा सकते। ता राइपनिंग ओफ मेंगो एक इर्रिवर्सिवल या अपर्तमा परिवर्तन है। प्यारे बच्चे आपने माता जीनु कहने हो असी पनीर खानें तो की करदेने, दोद दे वेच नीम्बू या कोई खटा पाके उसनु तोड़ देने, सोरिंग ओफ मिल करदेने, इस तरह दोद तों पनीर वक्रा हो जान्द है। दोद फाट गया, उस तों पनीर अलग हो गया। पहले वाली कंडीशन असी प्राप्त नहीं कर सकते, पाव पनीर तो दोद प्राप्त नहीं कर सकते, इसलिए है अपर्तमा परिवर्तन है, इर्रिवर्सिबल चेंज है। इस तरह दोद फाटना एक इर्रिवर्सिबल या अपर्तमा परिवर्तन है। नेक्स्ट एक्जांपल जिड़ा आपन लेना है बेटा, इंपोर्टन कॉस्चन है, पी ओ पी या प्लास्टर ओफ पैरिस, ए दे विच जदों पाणी मिला देता जानता है, तक की ए पर्तमा परिवर्तन है या नहीं है। तब प्यारे विद्यार्थियों, सब तो पहला यह पता होना चाहिदा है कि प्लास्टर ओफ पैरिस, जिस दी शॉर्ट फॉर्म पी ओपी है, जिवे की स्क्रीन दे विच तुसी देख रहे हो। जिसनों आम पाशा दे विच पलास्टर करना के नहां, ओदे विच की है, वो बेसिकली पी ओपी या प्लास्टर ओफ पैरिस तियां पटियां हों दिया हन, जिननों पाणी नाल गिल्ला करके साधी टुटी होई हटी दे उपर लगा देता जानता है, जदों प्लास्टर हो हो जानता है, अदे कंटे या कंटे तो बाद तुसी देख्या होना है, वो प्लास्टर जिड़ा कीता है, वो हाड हो जानता है, सक्त हो जानता है, पाणी मिलाया जावेगा, तो वो सक्त हो जानता है, कठोर हो जानता है, इस तरहां साटे हत्ते या पैरते जो प्लास्टर हो वो हाड हो जान दा है। होण 15 दिन वी दिन दे बाद असी वो पलस्तर हटवाण ली जानने है। तो डॉक्टर की कर दा है। सजे हाथ स्लाइट देविच तुसी देख रहे होंगे। कटर दे नाल उस प्लास्टर नो कट दा है। प्योपी सी की वो एक पाउडर सी पर जदों वो देविच पाणी मिलेया। वो कटोर हो गई। उन्हें पलस्तर दा रूप लेलेया। पलस्तर खुलो अन जदो जानने हैं आसी। उदों उसनों कटर नाल कटना पेंदा है क्योंकि वो इनना सक्त हो जान्दा है। होण जो प्योपी पाणी नाल मिलके सक्त हो गई, हाड हो गई। उस हाड प्योपी तो वापस दोबारा पाउडर लाइक प्योपी प्राप्त नहीं कीती जा सकती। ता प्योपी पाणी नाल मिलके वो हाड हो गई, एक प्रिवर्तन हो गया। उस कठोर प्योपी तो वापस पाउडर लाइक प्योपी प्राप्त नहीं कीती जा सकती। इसलिए प्लास्टर ओप्यरिस जेकर पाणी नाल मिल जावेगा ता ओ एक इर्रिवर्सिबल चेंज है, अबर्तमा परिवर्तन है। अगला कौश्चन अपना आजन्दा है पेटा, सीमेंट तो सबंदित। सीमेंट जिमेंकी सानुपता है करां दे वेचेसी कंस्ट्रक्शन दे वेचेस नूँ यूज करते हैं। कई वारसी देख देहां कि सीमेंट दा कोई गटा जेकर नमी या पाणी दे संपर्क चाजावे, ता ओ पाउडर वारगा सीमेंट जम के पत्थर वारगा हो जन्दा। जिमेंकी तुसी स्क्रीन दे वेच देख रहे हों एक कंस्ट्रक्शन साइट ते काम चल रहे हैं जिथे सीमेंट नूँ होर पदार्था दे नाल मिला के एक फर्षदा निर्मान कीता जा रहे हैं। और सीमेंट जदों पाणी नाल मिल जन्दा है वो हाड हो जन्दा है कठोर हो जन्दा। एक के हो जहा परिवर्तन है। साननों पता है, सीमेंट पाउडर वार की ग्रे कलर दा एक मिटीरियल है, जदों उसनों पाणी दे नाल मिला माँगे, ता ओ कठोर होना शुरू हो जानता है, साथे कारदियां चत्ता, कंस्ट्रक्शन देविच सीमेंट दा यूज कीता जानता है, उसनों रेते नाल दे पाण जड़ा दा निर्माण होन दे, ता प्यारे विद्यार्थियों, जदों वी सीमेंट दे विच पाणी मिलेगा, ओ कठोर हो जावेगा, हूण उस जम्में होए कठोर सीमेंट तो वापस पहले वर्गा पाउडर लाइक सीमेंट प्राप्त नहीं कीता जा सालगा, ता पाणी संपार चाउडनार सीमेंट कठोर हो जाएगा यह एक अपर्तमा परिवर्तन है इर्रिवर्सिबल प्रोसेस है प्यारे विद्यार्थियों हुण अगला कॉस्चन असी देख दे हाँ असी आम तोरते बारिशां देविच देखा होगा जदों बजार देविच पाणी पर्या है ता असी की कर दे हाँ अपनी पैंट जड़ी असी पारकी है पैंट नू थल्लेओं उदे पॉंच यह फोल्ड कर देने हाँ जिमिक की डाइगरां देविच थो नू नजर आ रहा जो सड़क देविच पाणी खड़ा है उदे विच खड़ा है उस दी पैंट नू त्यान नाल देखो उसने अपनी पैंट नू फोल्ड कर रख्या है ता जो उस दी पैंट गिल्ली ना होई एवी एक परवर्तन है उन एक के हो जेहा परवर्तन है इसनू इंग्लिश कहने है folding pent in waterlogged area मतलब जैस area देवेच पाणी जमा है उत्थो जेकर असी निकलना है तासी अपनी pent नूँ fold कर लेने हो होण जेकर तुसी उस जमा पाणी वाले area चो निकल गे तो d pent नूँ तुसी fold करके उपर कर लिया थो d pent गिली नहीं होई तुसी उत्थो निकल गे उस तो बाद की करोंगे जदो सुक्की जमीन ते पहुंचोंगे तुसी जड़ी अपनी pent नूँ fold कीता सी उसनों वापस खोल के लंबा कार लोंगे ता तुसी अपनी pent नूँ fold कीता fold करन तो बाद उसनों वापस खोल लेया ते set कर लेया ए परतमा परिवर्तन है reversible process reversible या परतमा के में pent नूँ जदो पाणी परे लाके चो निकल ना चीदो तुसी अपनी pent फोल्ड कर ले जदो उस अलाके चो निकल गे वापस तुसी अपनी fold कीती pent नूँ थले कर लेया इस तरह ए एक परतमा परिवर्तन है reversible process है होण अगला महत्रपून प्रशनाजन्दा है त्यारे विद्यार्थियों जिमें कि तुसी स्क्रीन दे विच देख रहे हो broken toy कई बार दो विद्यार्थि या दो बच्चे आपस चे खेड रहे हों देने दोनों उस खडोने नों फढ़के खिचना शुरू कर दे हैं एनना जोर अजमाईश किती जान्दी है कि उखडोना बचालेओं टोट जान्दा है जिमें तुसी स्क्रीन देख रहे हो होन खिलाउने आदा टोटना ये भी एक बदलाव है चेंज है पर एक के हो जिहा है पर्तमा है या अपर्तमा पाब रिवर्सिबल है या इर्रिवर्सिबल प्रोसेस होन जिमें कि तुसी स्क्रीन चे देख रहे हों बेटा पालू नू दो बच्चे टैडी नू खिच रेने वो बचालेओं फट जान्ता है होन जदों वो बचालेओं फट गया या कोई खडोना टोट गया दोबारा वो पहली अवस्था दिवेच्च नहीं आवेगा इस तरह खडोनेदा टुटना एक इर्रिवर्सिबल या अपर्तमा परिवर्तन है पाव असी तुटे होए खडोने तो वापस पहली अवस्था वाला खडोना प्राप्त नहीं कर सकते ता एसी ब्रोकन ट्वाइज या खडोने अबरे ता इस तरह आपां प्यारे विद्यार्थियों देख्या कि पर्तमे अते अपर्तमे Reversible and Irreversible दो तरह देख्यारे अगला परिवर्तन अगला important question जिड़ा बनदा है ओ है जेकर अपां pencil लेके उसनू सफेद कागज देख्यों पर कुछ लिखिये ता एक के हो जेहा परिवर्तन है Reversible है या Irreversible है पर्तमा परिवर्तन है या अपर्तमा तब प्यारे विद्यार्थियो जिमें कि तुसी स्क्रीन देविच देख रहे होंगे एक pencil नाल पेज दे उपपर कुछ draw किता जा रहे है लिख्या जा रहे है होन प्यारे विद्यार्थियो तुसी रुजाना अपनी copies देविच होंबर कर देओ पैंसल नाल डायग्राम बनाओने हो सपोज पैंसल नाल डायग्राम बनाओने तो अड़ा डायग्राम गलत हो गया तुसी की करोंगे शाबाश तुसी एरेजर लोंगे ते उस गलत बने डायग्राम नों जो पैंसल नाल बनाया गया उसनों रब कर दोंगे, मिटा दोंगे, उस तो बाद उनों सही करके दबारा बना लोगे होण पैंसल नाल तुसी पेज दे उपपर एक डायग्राम बनाया या कुछ लिखिया, ओ एक चेंज है, परिवर्तन है, ओ तुसी करता तो आटा डायग्राम सही निबणया, ओ गल्थ हो गया, तुसी इरेजर लई, उस गल्थ हिस्से नूं मिटो ता रब करता ता तुसी की किता, जड़ा पहला परिवर्तन कीताओ, चेंज कीताओ, की पैंसल नाल कुछ लिखन दा, उस लिखी होई चीज नूं तुसी मिटाता मिटाउन नाल थो नू जेड़े पेज दे उपर तुसी कुछ लिख्या सी वो पेज ओमे दा ओमे नीट अंड क्लीन साफ सुत्रा तो नू मिल गया इस तो पाव की होया पैंसिल नाल जेकर आपां किसे पेज दे उपर कुछ लिख दे हां तां उसनों मिटाया जा सकदा है वापस पहले वरगा साफ पेज प्राप्त कीता जा सकदा है तां पैंसिल नाल कौपी दे उपर ड्रॉ करना या लिखना एक रिवर्सिबल प्रोसेस है जेकर तो आड़े तो गलती हो जावे ता तुसी उन्हों इरेज करके दोबारा लेख सागते होता ये एक पर्तमा परिवर्तन है रिवर्सिबल प्रोसेस है इसे लड़ी दे विच इसे कॉस्चन तो रिलेटेड एक होर सवाल तोड़े दिमाग जा सकता है बेटा बिसर कई वारसिं स्केच पैन नाल कोई डाइगराम बनोने हां ओ के हो जेहा परिवर्तन होएगा या वेक्स कलर नाल बनोने हां ओ के हो जेहा होएगा एदे लिए अगली स्लाइड अपन देख दियाँ बेटा सपोस्ट उसी sketch pen नाल उससे सफेद कागय दे उपर रंगदार लाल नीला कुछ ड्रॉ कर दे हूँ जिमें कितों नो screen चे दखा रहे हैं अपन blue color दा sketch pen ले है sketch pen दी श्याही नो मिटोया नहीं जा सागता ता जिस page दे उपर तुसी sketch pen नाल कुछ बना दोंगे रंगदार wax color नाल या sketch pen नाल उसनों eraser नाल हटाया नहीं जा सागता इस कारण sketch pen नाल कॉपी ते बनाई गई कोई भी चीज ओके हो जाब दलाव है irreversible या अपर्तमा परिवर्तन है क्योंकि वापस तुसी sketch pen नाल डायग्राम बना के वापस उसनों रब करके पहले वरगा सफेद पेज प्राप्त नहीं कर सागते ता ए एक अंतर है pencil नाल कॉपी ते कुछ लिखना अर्थे sketch pen नाल कॉपी ते कुछ लिखना दोनों ही अलग तरा दे परिवर्तन है pencil नाल जे कर लिखते हो ता वो पर्तमा परिवर्तन है क्योंकि पैंसिल नाल कुछ गल्थ हो गया उसनों रब कीता थे सई करता, पर स्केच पैनल लिखया हुया अपर्तमा परिवर्तन है, क्योंकि स्केच पैनल बनाई चीज नो तुसी मिटो, यह रब यह भटा नहीं सकते, इस तरहा पर्तमे अते अपर्तमे परिवर्तन नों समझ हन बर्त में अते दूसरे हन अर पर्त में परिवर्त Anne परिवर्तThree तो पाउ जेना परिवर्ता नों वापस reverse किता जा सकता है उल्टाया जा सकता है irreversible बदलाब ओ घुन देहन जेना नों वापस दोहराया या चेन नहीं किता जा सकता मैं उमीद कर दा हाँ, आप सब नूँ प्रशन उत्तर, important question answer समझ आगे होंगे Thank you very much, stay home, stay safe